लेकिन कन्हैया कुमार के ऊपर देशद्रोह का मुकदमा चल रहा है, उनके ऊपर कई सारे आरोप हैं और कन्हैया कुमार के ऊपर कम्युनिस्ट पार्टी ने निंदा प्रस्ताव भी पारित किया है कि उस व्यक्ति को देश कभी माफ नहीं करेगा जो देश के खिलाफ काम करे और खास कर करके प्रधानमंत्री के खिलाफ अपशब्दों का प्रयोग करे। उनको अगर जो है से विकास चाहिए और विकास के अगर थोड़ा भी उनको अगर अच्छा लगता हो तो वो एनडीए के साथ मिल कर करके काम करना पसंद करेंगे।
सर सवाल।
हर स्तर पर जो है से महंगाई को कम करने के लिए अभी रिजर्व बैंक ने बैठक किया है और रिजर्व बैंक ने बैंकों के साथ मिलकर करके कहा है कि हम उसके जो ब्याज के दर है उसको बढ़ाने का काम करेंगे।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ रंजन सिंह। कन्हैया कुमार आज मिले हैं अशोक चौधरी से। आपको बता दें कि bihar की सियासत में उथल पुथल देखने को लगातार मिल रहा है। विधानसभा चुनाव तो खत्म हो गया, लेकिन जो तोड़ मरोड़ की राजनीति है वो अभी भी चल रही है। कन्हैया कुमार आज अशोक चौधरी से मिले हैं। आपको बता दें कि हमारे साथ अभी बातचीत करने के लिए बीजेपी के प्रवक्ता प्रेम रंजन पटेल जी हैं हमारे साथ, उनसे हम जानते हैं। सर, कन्हैया कुमार मिले हैं आज JDU,
हम मिले होंगे, हो सकता है किसी काम को लेकर करके मिले होंगे। कोई सरकार में बैठा व्यक्ति है, कोई मंत्री है, तो अगर किसी को काम होगा तो मंत्री से मिलेंगे ही, तो उसमें कौन सा हर्ज है, मिले होंगे। लेकिन कन्हैया कुमार के ऊपर देशद्रोह का मुकदमा चल रहा है, उनके ऊपर कई सारे आरोप हैं और कन्हैया कुमार के ऊपर कम्युनिस्ट पार्टी ने निंदा प्रस्ताव भी पारित किया है। तो कन्हैया कुमार अपने बचाव के लिए अगर कहीं जा रहे हैं तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। उनको तय करना है, उनको सोचना है कि क्या करेंगे। लेकिन मैं इतना जानता हूं कि उस व्यक्ति को देश कभी माफ नहीं करेगा जो देश के खिलाफ काम करे और खास कर करके प्रधानमंत्री के खिलाफ अपशब्दों का प्रयोग करे, उनके खिलाफ कोई ऐसा वक्तव्य दे जो देश की जनता के मन को आहत करने का काम करे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश के सबसे लोकप्रिय व्यक्ति हैं और सबसे बेहतर काम करने वाले प्रधानमंत्री हैं। 132 करोड़ की जनता की आशा के प्रतीक हैं और उस व्यक्ति के खिलाफ अगर कोई बात बोलता है, कोई अपशब्द का प्रयोग करता है, तो देश की जनता कभी उसको माफ नहीं करने वाली है।
जिस तरीके से क्या वो जब मिले हैं तो क्या JDU में जाएंगे?
ये तो जदयू को न तय करना है कि कौन से व्यक्ति को लेना है, कैसे व्यक्ति को लेना है, क्या प्रभाव उसका पड़ेगा, ये मैं नहीं कह सकता हूं। लेकिन मैं इतना जानता हूं कि देश की जनता उनको कभी माफ नहीं करने वाली है।
जिस तरीके से जो लोजपा के जो सांसद हैं नवादा से, वो भी नीतीश कुमार जी से मिले हैं, उसको कैसे देखते हैं?
जरूर अपने कामों को लेकर करके, विकास की योजनाओं को लेकर करके अगर मुख्यमंत्री से मिलते हैं तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन मैं इतना जानता हूं और लोगों को भी पता है, चाहे सांसद हो, विधायक हो, किसी पार्टी का व्यक्ति हो, कि अगर विकास चाहिए तो एनडीए की सरकार ही कर सकती है और एनडीए के मुखिया नीतीश कुमार हैं bihar के अंदर में, तो निश्चित तौर पे अपने कामों को लेकर के गए होंगे। विकास जिनको पसंद है वो एनडीए को पसंद करेंगे,
वामपंथी दल के विधायक भी मिले नीतीश कुमार से।
अब मिलेंगे ही। मैं तो कह रहा हूं कि विकास जिनको पसंद होगा वो एनडीए के साथ मिलकर के ही काम करना चाहेंगे, चाहे वह वामपंथी के हों, राजद के हों, कांग्रेस के हों या लोजपा के हों, किसी पार्टी के व्यक्ति हों, उनको अगर जो है से विकास चाहिए और विकास के अगर थोड़ा भी उनको अगर अच्छा लगता हो तो वो एनडीए के साथ मिलकर करके काम करना पसंद करेंगे।
सर, सवाल ये भी है कि आप विकास की बात कर रहे हैं, पेट्रोल और डीजल और सिलेंडर की जो वृद्धि लगातार हो रही है उसमें
देखिए, पेट्रोलियम पदार्थों की कंपनियां जो है वो स्वतंत्र है, भारत सरकार ने स्वतंत्र कर दिया है। अंतर्राष्ट्रीय कीमतें अगर कच्चे तेल का अगर उसके बढ़ते हैं तो दाम बढ़ते हैं, घटते हैं तो घटते हैं। कंपनियां स्वयं तय करती है, उस पर सरकार का कोई नियंत्रण नहीं है। जहां तक आप रसोई गैस की बात करते हैं तो सरकार ने तो 8 करोड़ महिलाओं को मुफ्त में गैस का कनेक्शन देने का काम किया। कोरोना काल में सभी जितने उज्ज्वला योजना के तहत लाभार्थी थे, 3 महीने तक मुफ्त में गैस का राशि पैसा देने का काम किया गया जो है से। तो सरकार तो काम कर रही है, सरकार हर व्यक्ति के लिए, हर लोगों के लिए काम कर रही है, कहीं कोई महंगाई नहीं है। आम लोगों के हितों की रक्षा की जा रही है, आम लोगों के तकलीफों को दूर किया जा रहा है, चाहे वह जो है से अगर पक्के मकान देने की योजना हो, मुफ्त में अनाज देने की योजना हो, 5 लाख रुपया प्रति परिवार अगर जो है से जन आरोग्य योजना के तहत लोगों को इलाज के लिए पैसा देने का हो, इस प्रकार की योजनाएं कई सारी भारत सरकार की चल रही है, जिससे आम लोगों को राहत मिल रहा है।
कल से जो है ऑटो की चालक बता रहे थे और हमने जब लोगों से बातचीत की तो यह कहा जा रहा है कि कल से ऑटो चालक भी अपनी दाम में वृद्धि करने जा रहे हैं, तो ऐसे में तो आम लोगों पर ही यह असर पड़ने वाला है।
नहीं, मुझे लगता है कि जितना विकास का काम हो रहा है उस विकास में कुछ अगर थोड़ी बहुत कीमतें बढ़ती है तो इसको नहीं लेना है, लेकिन सरकार सचेत है हर स्तर पर जो है से महंगाई को कम करने के लिए। अभी रिजर्व बैंक ने बैठक किया है और रिजर्व बैंक ने बैंकों के साथ मिलकर करके कहा है कि हम उसके जो ब्याज के दर है उसको बढ़ाने का काम करेंगे, उनका जो जमानत राशि होता है उसको कम करने का काम करेंगे, जिससे महंगाई पर नियंत्रण हो सके।
ये थे हमारे साथ प्रेम रंजन पटेल जी, जिन्होंने बताया कि महंगाई थोड़ी बहुत अगर बढ़ भी रही है लेकिन विकास का काम लगातार चल रहा है। और जिस तरीके से जो कन्हैया कुमार मिले हैं तो वो मिले होंगे पर्सनली काम से, लेकिन bihar के सियासी गलियारे से ये खबर निकल के सामने आ रही थी कि जिस तरीके से वो मिले हैं तो इसके अलग अलग मायने निकाले जा रहे थे। लेकिन प्रेम रंजन पटेल जी ने कहा कि यह उन पर देशद्रोह का मुकदमा चल रहा है, उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ बोला था। लेकिन अब देखने वाली बात ये होगी कि क्या कन्हैया कुमार किसी सियासी घमासान के लिए मिले थे या किसी काम के लिए मिले थे। बने News4Nation के साथ। नमस्कार।